भारत हमेशा से ही हर एक शेत्रों में दूसरे देशों से बराबर की टक्कर देते आ रहे हैं ओ फिर इस्रों की नए-नए खोजी हो या फिर कुछ नए अविश्कर ही क्यों ना हो हर एक जगह पर अपने एक अलग छाप छोर कर जाता है आज में ऐसे ही भारत के एक महान बेक्ती के बारे में बताने वाला हूँ जो अपने नए-नए आभिश्करों से भारत को दुनिया में एक अलग पहचान दिया जी हाँ आज में आर्यभट के बारे में बताने वाला हूँ जो हम लोग स्कूल से ही इसके बारे में सुनते आ रहे हैं लेकिन आज में इन महान गानी तक खोगल बिगानी के बारे में आप लोगो को डीटेल्स में जानकरी देने वाला हूँ तो चलिए शुरू करते हैं उससे पहरे जो लोग इस चैनल में नए आये हैं और नीचे के सब्सक्राइब के बटन को दबा कर हमारे इस कम्यूनिटी में जोइन कर ले जिससे की आने वाले वीडियो को मिश ना कर पाए और जो इस कम्यूनिटी में पहले से ही हैं उन लोगों को मेरे दिल से स्वागत हैं आर्यभट पास्तो इसवी के एक महान गणितग उन्होंने जिन सब चीजों का खोच किया था ओ सिर्फ भारत की ही नहीं पुरी दुनिया के लिए बहुत ही अनमोल है उन में से सबसे महत्यपुन आविसकार था जो हम लोग बच्पन से है सुनते आ रहे हैं ओ है सुन्य अर्थाथ जिरो अगर सोचे सुन्य का आविसकार ना हुआ होता तो आज हम लोग गिंती कैसे कर एना सबसे महान आविसकार इस महान बेक्ती का जन्व हुआ था 476 AD में केरला पर उन्होंने अपनी पड़ाय विक्खार्थ नालंदा उनिवर्सिटी से किया था नालंदा विस्चर विद्धालाय में शिक्षा पूरी करने के बाद ये बिहार चले गए और बिहार के कुशुमपुरा के निकर स्तीत शिक्षा के महान केंद्र में अपनी पड़ाय जाली रखी बिहार के तेरे गाना जिले में वे रहते थे, इनकी नीजी जिंदिकी के बारे में ज़ाधा जानकरी नहीं मिलती था उनके खोगोल बिग्गान में किम्ती अवदान में से एक हे हेलियो सेंट्रिक थियोरी जो साबित करता है कि सूरियो सोरियो प्रनाली के केंद्र में स्तीथ है और सभी ग्रह इसके चारो और घुमता है बास्तव में उन्होंने दुनिया में सबसे पहले, कोपार निकस से भी पहले इसका खोच किया था उससे पहले सब लोग ए मानते थे की सुरिय प्रिथिवी के परिक्रमा करते थे उन्होंने ए भी कहा था कि प्रिथिवी आकार में गोल है और अपनी दूरी पर घुमती रहती है जो दीन और रात का अस्तित्त बनाती है इन्होंने कहा था कि चंद्रमा में प्रकास नहीं है और चमकता है क्योंकि ए सूरिय से प्रकास को दर्शाता है उन्होंने सूरिय ग्रहन और चंद्र ग्रहन की गलत धार्णा को भी नकारते हुए साबित कर दिया था कि ग्रहन प्रिथिवी और चंद्रमा द्वारा डाली गई छायों का एक कारण है आधुनिक उपकरन के बिना ही उन्होंने इन सब चीजों का खोच कर लिया था कारण था कि उनकी तेज दिमाग करी मेहनत और उनके समर्पन इन्ही वज़व से ही उन्होंने इतनी खोश कर पाई है आरे भट खोगोल बिग्जानी के साथ साथ एक बड़े अच्छे गनित अगवी थे उन्होंने गनित और खोगोल बिग्जान में नएक कतोती और सिधान्त लाए गनित में उनका योगदान बेजोर है और इसे नाजार अंदाज नहीं कर सकते हैं क्यूकि ये ओही थे जिन्होंने पाई के अनुमारिक मुल्य को घटा दिया था जिसे उन्होंने 3.14 पाया आर्योभट ने त्रिकोन और बित्यों के सेत्रों की गरना के लिए शही सुत्र भी निकाले थे इन्होंने प्लेज भेलू सिस्टेम का निधारन करने में बहुत बरी भुमिका निभाई त्रिकोनोमिती और एलजब्रा अर्थाद बीजगनीत के आधार का गठन किया उनके इन्ही महत्तपून योगदान के लिए ही भारत के पहले सेटेलाइट को आर्योभट नाम दिया गया था जिसे 1975 में लॉंच किया गया था भारत के नैनिताल के निकट आर्योभट अनुसंधान संस्तान और पतना में आर्योभट ग्यान विस्सविद्ध लए उनके नाम पर ही रखा गया है सच में हमारा भारत महान है अमारे देश में इन जैसे महान ग्यानी पंडितों का जन्म होकर इस देश को दुनिया में एक अलग ही सान दिया है तो चलिए आज के लिए इतना ही फिर एक ने वीडियो के साथ आप लोग के बीच आऊंगा गुद्बाई